हेलो बच्चों, देखिए आज के लेक्चर में आप लोगों को क्या सिखाने वाला हूं। Yes, iupac nomenclature of di and poly functional compounds. इसका मतलब क्या है कि कई बार ऐसा होता है कि एक ही ऑर्गेनिक कंपाउंड में दो या दो से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप होते हैं। एक अच्छा सा एग्जांपल लेके आपको ये बात समझाते हैं। मान लीजिए कि आपके पास ये कोई कंपाउंड है, बहुत सिंपल से कंपाउंड लिया, ठीक है, लेकिन हमें तो कॉन्सेप्ट सिखाना है कि डाई और पॉली फंक्शनल का मतलब क्या है। तो ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है इसमें आपको दो फंक्शनल ग्रुप नजर आ रहे हैं। ध्यान से देखिए, दो फंक्शनल ग्रुप कौन कौन से नजर आ रहे हैं। एक आप देख पा रहे हैं बिल्कुल ये चीज आपकी एल्डिहाइड, ये रहा एक फंक्शनल ग्रुप है ना, और ये रहा आपको जैसा कि पता है कौन सा ये, हाँ बिल्कुल ठीक, केटोन। तो अब ये जो कंपाउंड आपके सामने नजर आ रहा है, अब इस कंपाउंड को या तो हम लोग एल्डिहाइड के नाम से जानेंगे, कि हमसे कोई पूछे कि कंपाउंड है क्या, नाम तो बाद में, पहले ये कंपाउंड क्या है, तो हम या तो एल्डिहाइड के नाम से जानेंगे या हम इसे कीटोन के नाम से जानेंगे। अब क्वेश्चन यही हो जाता है कि अब इसको किसके नाम से जाना जाए, इसे एल्डिहाइड कहें या इसे कीटोन का नाम दें। तो ऐसे केस में हमें एक प्रायोरिटी ऑर्डर फॉलो करना होता है, एक प्रायोरिटी ऑर्डर फॉलो करना होता है जो कि IUPAC ने हमें दिया है। तो वो प्रायोरिटी ऑर्डर अभी देखेंगे, इनमें से होगा क्या, कोई एक तो मेन प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप होगा, मेन फंक्शनल ग्रुप होगा। जो दूसरा होगा कोई भी, इनमें से कोई एक तो होगा जिसके बेसिस पे इसका नाम लिखा जाएगा, जिसके बेसिस पे इस कंपाउंड का नाम लिखा जाएगा, जाना जाएगा, जिसे 2 डिग्री सफिक्स कहते हैं, मेन फंक्शनल ग्रुप। लेकिन जो दूसरा फंक्शनल ग्रुप होगा वो इसमें एज अ ब्रांचिंग सब्स्टिट्यूएंट मतलब प्रीफिक्स का काम करेगा। तो अब यही तो पता करना है कि कौन एज अ ब्रांचिंग का काम करने वाला है और कौन सा as a main functional group काम करेगा। तो उसके लिए तैयार हो जाओ एक प्रायोरिटी ऑर्डर देखने के लिए कि प्रायोरिटी ऑर्डर क्या है, क्योंकि उस ऑर्डर के अकॉर्डिंग ही हमें काम करना होगा, विदाउट ऑर्डर हम इसका नाम नहीं लिख पाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं प्रायोरिटी ऑर्डर। हाँ बच्चों, तो देखिए हमारे सामने प्रायोरिटी ऑर्डर लिखा हुआ है जो कि मेन फंक्शनल ग्रुप को चेक करने में हमारी मदद करेगा, फाइंड आउट करने में मदद करेगा कि हो सकता है कि किस फंक्शनल ग्रुप को हम मेन फंक्शनल ग्रुप माने और किसे हम एज अ सब्स्टिट्यूएंट कंसीडर करें। तो कहने का मतलब हुआ, जो आपने एग्जाम्पल अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा हुआ था, जो हमने एग्जाम्पल इस तरीके से लिखा था, तो उस एग्जाम्पल में हमारे पास दो फंक्शनल ग्रुप थे, उसमें एल्डिहाइड था और उसमें कीटोन था। तो इस अगर प्रायोरिटी ऑर्डर को हम फॉलो करें जो कि IUPAC हमें प्रोवाइड करती है, तो उसमें एल्डिहाइड की ज़्यादा priority as compare to ketone. तो इस हिसाब से ये जो हमारा फंक्शनल ग्रुप है, मतलब ये जो ग्रुप है ये हमारा मेन फंक्शनल ग्रुप होगा जिसके बेसिस पे हम इसका नाम लिखेंगे। मेन फंक्शनल ग्रुप जो कि क्या काम करेगा भाई, 2 डिग्री सफिक्स का काम करेगा। और ऐसे केस में यानी कि ये जो पूरा कंपाउंड है, इस कंपाउंड में अगर ये मेन फंक्शनल ग्रुप है तो ये कंपाउंड एल्डिहाइड के नाम से जाना जाएगा, कीटोन के नाम से नहीं जाना जाएगा। और अब हम लास्ट में जब हम इसका नाम लिखेंगे तो अल वर्ड यूज करेंगे जो कि एज अ सफिक्स यूज होता है। लेकिन जो कीटोन ग्रुप है फिर इसका क्या होगा, तो आपको बता दिया जाए जब मेन प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप जो है पता लग चुका है तो ये जो होगा वो क्या काम करेगा, एज अ सब्स्टिट्यूएंट का काम करेगा, सब्स्टिट्यूएंट का काम करेगा, मींस 2 डिग्री प्रीफिक्स का काम करेगा। ठीक, ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं और साथ ही साथ ये देखते हैं प्रायोरिटी ऑर्डर में कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप है। मैं एक बार पढ़ता हूं, आप ध्यान दीजिएगा। कार्बोक्सिलिक की सबसे ज्यादा प्रायोरिटी होती है, फिर उसके बाद सल्फोनिक, फिर एसिड एनहाइड्राइड, ये आपका एस्टर, ये फिर एसिड क्लोराइड और ये आपका acid amide, nitrile, aldehyde, ketones, alcohol, amines, double और ट्रिपल बॉन्ड। तो जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो ऑर्डर अपने आप आपको याद हो जाएगा, बार बार आपको ऑर्डर देखना होगा जिससे कि आपको पता रहे कि कौन सा as a main functional group होगा और कौन सा एज अ सब्स्टिट्यूएंट काम करेगा। यहाँ जो कुछ फंक्शनल ग्रुप लिखे ये हमेशा ही आपके कैसे काम करते हैं, सब्स्टिट्यूएंट, मतलब प्रीफिक्स में ही इनको यूज किया जाएगा। तो अब ध्यान देते हैं इस बात पे कि जब कीटोन आपका 2 डिग्री प्रीफिक्स का काम करेगा तो इसका नाम क्या लिखा जाए, क्या हम इसके नाम में ओन वर्ड ही यूज करेंगे? तो बिल्कुल गलत बात। हम जब एज अ मतलब functional group as a suffix काम करने की बजाय एज अ प्रीफिक्स काम जब करे, भाई पहले तो ये एज अ सफिक्स काम करता था, लेकिन इससे जब ज्यादा इससे ज्यादा प्रायोरिटी का इसका भी इससे भी बड़ा जो है ताकतवर अगर फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है तो इसे भाई क्या काम करना पड़ा, सब्स्टिट्यूएंट। तो अब सब्स्टिट्यूएंट में इसका क्या नाम लिखा जाएगा, मतलब प्रीफिक्स के तौर पे इसका क्या नाम लिखेंगे, ओन नहीं लिख सकते। तो आइए देखते हैं कि ऐसे फंक्शनल ग्रुप जिनको प्रीफिक्स के तौर पे हम पढ़ेंगे तो प्रीफिक्स में उनका क्या नाम लिखा जाएगा। हाँ बच्चों, तो देखिए आपके सामने बोर्ड पे कुछ फंक्शनल ग्रुप लिखे हैं जब उन्हें एज अ प्रीफिक्स पढ़ा जाएगा। तो फटाफट देखते हैं। जैसे OH अगर मान लीजिए एज अ प्रीफिक्स काम करता है तो उसे हाइड्रोक्सी पढ़ा जाएगा, NH2 के लिए अमीनो, CHO के लिए फॉर्माइल, NCERT में या कुछ बुक्स इसे ऑक्सो भी लिखती हैं, ठीक है, ऑक्सो भी इसे पढ़ा जाता है। और कीटोन के लिए भी ऑक्सो और कीटो हो सकता है, ठीक है। तो अगर दोनों एक साथ हों दोनों एक साथ एज अ प्रीफिक्स हो तो आप सेम वर्ड यूज करने की बजाय एक के लिए फॉर्माइल और दूसरे के लिए ऑक्सो यूज कर सकते हैं, या आप सेम को अवॉइड करते हुए इनके डिफरेंट नेम को यूज करें तो बहुत सही रहेगा। साथ ही साथ कार्बोक्सिलिक के लिए हम कार्बोक्सी, ये एस्टर है, एल्कोक्सी कार्बोनाइल। एल्कोक्सी कार्बोनाइल मतलब जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मिथाइल है तो एल्कोक्सी को मिथॉक्सी कार्बोनाइल पढ़ेंगे। कैसे लिखेंगे? Methoxy carbonyl. मान लो यहाँ पे अगर क्या है C2H5 है तो एल्कोक्सी के लिए इथॉक्सी फिर कार्बोनाइल, इस तरीके से आप इसे पढ़ेंगे। ये आपका cyano as a cyano use होगा। ये आपका CONH2 amide को क्या पढ़ेंगे? कार्बामोइल या कार्बोक्सामाइडो, कार्बामोइल या कार्बोक्सामाइडो। अच्छा, इसके अलावा जो COCl है वो हेलो कार्बोनाइल पढ़ेंगे, हेलो कार्बोनाइल। वैसे तो अगर यहाँ पे सिर्फ X लिखा होता वो किसी भी हेलोजन को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए हेलो कार्बोनाइल बोला जाता है। अदरवाइज अगर हम Cl confirm कर रहे हैं तो आप इसे क्लोरो कार्बोनाइल बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Chloro carbonyl. अब जो एग्जाम्पल हमने पीछे लिया था उसको जरा करते हैं इस केस को अप्लाई करते हुए कि किस तरीके से उसका नाम लिखा जाएगा। ये छोटा सा एग्जाम्पल हम कर रहे थे, तो इस एग्जाम्पल में ये चीज़ कंफर्म हो गई है कि जो कीटोन है वो एज अ प्रीफिक्स है। तो अब कीटोन को एज अ प्रीफिक्स में हम ऑक्सो या कीटो बोल सकते हैं। तो क्या नाम लिखा जाएगा? तो आपकी मेन चेन कौन सी है? ये वाली मेन चेन है, याद है ना सबको? मेन चेन कौन सी है? ये आपका प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है ये वाला, तो नंबरिंग उसके अकॉर्डिंग करेंगे, याद है सब कुछ? वेरी गुड, नंबरिंग उसके अकॉर्डिंग करेंगे। तो बस अब 3 पे आपका क्या है? सब्स्टिट्यूएंट, और उसका नाम लिखेंगे, या तो आप ऑक्सो लिखें या कीटोन, तो आपकी चॉइस है। यहाँ पे आप लिख सकते हैं 3 ऑक्सो। अब 4 कार्बन का आपका वर्ड रूट है, सो ब्यूट सैचुरेटेड है, सो ब्यूटेन, ई ड्रॉप करके क्या लगाएंगे? अल। तो आपको ये बहुत अच्छे से आता है ना नाम लिखना, इस तरीके से बाईफंक्शनल यानी आप पॉलीफंक्शनल का नाम लिख सकते हैं। तो फटाफट आगे देखते हैं कुछ और रूल्स और फटाफट कुछ अच्छे कंपाउंड्स की प्रैक्टिस करते हैं। हाँ बच्चों, तो एक एक करके रूल फिनिश कर लेते हैं। सबसे पहले तो जो ये वाला आपका थर्ड रूल है, इसमें क्या है, प्रिंसिपल चेन डिसाइड करनी है। तो प्रिंसिपल चेन में क्या करना है, हमें अपने मेन फंक्शनल ग्रुप को अपनी मेन चेन में इंक्लूड करना होगा। तो ऐसी चेन डिसाइड करनी है जिसमें मेन फंक्शनल ग्रुप आता हो, साथ ही साथ आपका सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप वो भी पॉसिबल आ जाए, और बचे हुए कुछ सब्स्टिट्यूएंट अगर आ सकते हैं तो वो भी इंक्लूड करें। लॉन्गेस्ट चेन में मेन जो आपका प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है वो जरूर होना चाहिए। तो देखिए इस हिसाब से अगर आप इस वाले एग्जांपल को देखें तो आपके ये कुछ फंक्शनल ग्रुप है। देखिए देखिए यहाँ डबल बॉन्ड है, ये अल्कोहल है, ये आपका हेलोजन, और ये आपका क्या है, एल्डिहाइड। तो प्रायोरिटी ऑर्डर को देखिए जरा पीछे, तो उसमें क्या है, सबसे ज्यादा प्रायोरिटी इसकी है एल्डिहाइड की। तो एल्डिहाइड आपका मेन फंक्शनल ग्रुप है, तो इसे चेन में तो जरूर इंक्लूड कीजिए। तो देख लीजिए अब चेन आप ये वाली कंसीडर करेंगे या ये वाली कंसीडर करेंगे, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5। लेंथ देखो सेम है, और अगर लेंथ सेम नहीं भी हो फिर भी आप ये चेन डिसाइड करते हैं जिसमें आपके सब्स्टिट्यूएंट्स यानी सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप भी इंक्लूड होते हैं। हालांकि यहाँ पे भी सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप है आपका, है ना, ये भी तो एज अ फंक्शनल ग्रुप काम करता था ना। तो अब लेकिन ये वाला क्यों, क्योंकि यहाँ पे दो दो, एक तो सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप है जो कि एज अ प्रीफिक्स काम कर रहा है, और एक तो सब्स्टिट्यूएंट है ही, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर हम आगे चलें तो आपकी मेन चेन कौन सी हुई, ये वाली मेन चेन होगी, ठीक है। तो नाम लिखना सिखाएं, तो वैसे नंबरिंग का भी रूल आगे पढ़ने वाले हैं, तो नंबरिंग फिर भी यहीं से बता देता हूं। जो मेन फंक्शनल ग्रुप है अगर उसका खुद का कार्बन है तो उसे प्रायोरिटी दीजिए 1 नंबर, ठीक है। और अगर आपका मेन फंक्शनल ग्रुप टर्मिनल पे नहीं है तो कोशिश कीजिए कि उसे लोएस्ट नंबर देने की कोशिश करेंगे, ठीक है, लोएस्ट नंबर। तो 1 2 3, ये 4, ये 5, इस तरीके से। तो आप देख लीजिए कहाँ कहाँ पे किस किस जगह पे आपके सब्स्टिट्यूएंट है। एक तो थर्ड पे ये भी एज अ सब्स्टिट्यूएंट काम करेगा थर्ड पे, और ये भी एज अ सब्स्टिट्यूएंट काम करेगा फोर्थ पे, और ये देखो मैक्सिमम 3 3 सब्स्टिट्यूएंट आपके इस चेन में प्रेजेंट है, ठीक है, 3 3। तो आ जाइए स्टार्ट करते हैं नाम। सबसे पहले ये इसका नाम क्या है, इसका नाम होगा इथ, इन और आइल, है ना, ई से स्टार्ट होगा। इसका नाम याद दिलाओ, प्रीफिक्स वाले केस में देखो हाइड्रोक्सी पढ़ते हैं इसको, ऑल नहीं पढ़ेंगे, हाइड्रोक्सी। और इसका नाम क्या है, क्लोरो। तो बस सभी के नाम याद हैं आपको, असेंबल कर देते हैं फटाफट। देखिए इथ, एच और ये सी, तो सबसे पहले कौन सा ये आएगा, सी, ठीक है। So it is 5 chloro, 5 chloro, उसके बाद ये आएगा 3, स्मॉल लेटर्स में लिखेंगे इथिनाइल, 4 पे क्या आएगा हाइड्रोक्सी, और उसके बाद वर्ड रूट देखिए 5 कार्बन का है, पेंट सैचुरेटेड है, ठीक है, और पहले ही कार्बन पे अल लगा है तो डायरेक्ट हम अल लिख सकते हैं, ठीक है, 1 अल भी लिख सकते हैं, और इस तरीके ये आपका नाम पूरा हुआ। फटाफट अगले रूल की तरफ आते हैं। तो आइए बच्चों कुछ लास्ट एग्जांपल्स करते हैं बढ़िया से, ताकि आप आज के लेक्चर को पूरी तरीके से समझ पाएँ। तो देखिए अगर पहले एग्जांपल के देखा जाए तो फर्स्ट एग्जांपल में आप देख सकते हैं कि आपका एक फंक्शनल ग्रुप तो यहाँ पे है, एक ये रहा फंक्शनल ग्रुप, बाकी आपका मिथाइल एज अ सब्स्टिट्यूएंट होता है। बट यहाँ पे कंपेयर करें अगर प्रायोरिटी ऑर्डर के बेसिस पे तो नाइट्राइल को मेन प्रायोरिटी मिलेगी, तो ये मेन फंक्शनल ग्रुप हुआ और ये आपका सेकेंडरी, जो कि अब आपका यहाँ पे क्या काम करेगा, सेकेंडरी फंक्शनल ग्रुप यानी कि प्रेफिक्स का काम करेगा इस वाले केस में। तो आपकी मेन चेन तो आपको पता है ये वाली होगी, ठीक है, मेन चेन ये वाली होगी। अब इस मेन चेन में आप नंबरिंग कैसे करेंगे, तो इस मतलब इस फंक्शनल ग्रुप का खुद का कार्बन है तो उसको प्रोवाइड करना पड़ेगा 1 2 3 4 और ये आपका 5। तो इस हिसाब से अब देखा जाए तो 3 पे हाइड्रोक्सी लगाए, हाइड्रोक्सी पढ़ते हैं इसे, प्रेफिक्स में हाइड्रोक्सी पढ़ते हैं और इसको मिथाइल पढ़ेंगे। तो हाइड्रोक्सी पहले आएगा, so it is 3 hydroxy 4 methyl, और कितने कार्बन की चेन है, 5 पेंट। तो आप देख सकते हैं फोर्थ पे अनसेचुरेशन है, तो ईन इस तरीके से लिखेंगे। और अब देखेंगे ई ड्रॉप करना है, यानी नाइट्राइल एन से स्टार्ट होगा तो ई ड्रॉप नहीं करेंगे। आप 1 नाइट्राइल भी लिख सकते हैं या आप डायरेक्ट नाइट्राइल भी लिख सकते हैं। तो इस हिसाब से ये वाला नाम आपका पूरा हो जाता है। अच्छे से एक बार नाम को ध्यान से देख लें और समझें कि किस तरीके से लिखा गया। समझ लिया? चलिए तो फिर अगले एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। ये वाला एग्जाम्पल देखिए, सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन कीजिए कि कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप या कौन कौन से सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट है। तो इसमें अगर देखा जाए तो ये रहा आपका एक सब्स्टिट्यूएंट यानी कि जो आपका हैलोजन है यानी ब्रोमो, ये रहा आपका मिथाइल, ये भी सब्स्टिट्यूएंट है। यहाँ पे ये फंक्शनल ग्रुप है आपका, है ना, ये मेन फंक्शनल ग्रुप है। अब देखते हैं इससे भी बड़ा कोई फंक्शनल ग्रुप है तो हाँ भाई यहाँ पे ये एस्टर है, ये कौन सा ग्रुप है, एस्टर। तो अल्कोहल और एस्टर में कंपेयर करें तो प्रायोरिटी एस्टर की ज़्यादा होती है। तो इस हिसाब से ये मेन फंक्शनल ग्रुप हुआ और ये आपका सेकेंडरी यानी कि ये प्रीफिक्स का काम करेगा। तो अब इस हिसाब से देखा जाए तो नंबरिंग आपको पता है यहीं से स्टार्ट करनी पड़ेगी। तो नंबरिंग करते हैं स्टार्ट, 1 2 3 और ये 4, नंबरिंग कर ली। अब एस्टर की नेमिंग के लिए आपको रूल शायद याद जरूर होगा, तो किस तरीके से नाम लिखते हैं इसका भाई। एस्टर की नेमिंग में सबसे पहले जो ओ की तरफ एल्काइल चेन लगी होती है उसको सबसे पहले लिखा जाता है बिना किसी नंबर के, बिना किसी रिप्रेजेंटेशन के। So it is directly yes methyl लिखा जाएगा, लिख दिया मिथाइल। अब आप मेन चेन में देखिए कहाँ पे आपके सब्स्टिट्यूएंट है, 2 पे मिथाइल, 2 पे हाइड्रोक्सी और 3 पे ब्रोमो। तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना होगा तो ब्रोमो पहले लिखा जाएगा, ठीक है, क्या आएगा ब्रोमो, सो 3 ब्रोमो। अब मिथाइल और हाइड्रोक्सी में हाइड्रोक्सी आएगा भाई, 2 हाइड्रोक्सी, ठीक। अब 2 पे और क्या है, मिथाइल, उसके बाद आपको पता है 4 कार्बन की चेन है, सैचुरेटेड है, कहीं डबल बॉन्ड नहीं है, तो ऐसे लिखेंगे ब्यूटेन। और इसके लिए OH लगता है, क्या लगता है? OATE, OH। तो आपने फंक्शनल ग्रुप वाली वीडियो तो देखी होगी, इसका प्रीवियस लेक्चर अगर नहीं देखा तो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है उसका लिंक, तो प्लीज़ जरूर जाके देखें। तो इसको OH लिखना है, तो OH लिखने के लिए मुझे ई ड्रॉप करना होगा और 1 OH मैं लगा सकता हूँ या मैं डायरेक्ट भी OH लिख सकता हूँ। तो इस हिसाब से ये आपका नाम इस कंपाउंड का पूरा हुआ। अच्छे से चेक कर लें, बहुत अच्छे से चेक कर लें ध्यान से, ठीक। अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़ें, बिल्कुल। सो अगला एग्जाम्पल तो और भी सिंपल है। फंक्शनल ग्रुप आपको देखिए, एक ये रहा फंक्शनल ग्रुप कार्बोक्सिलिक और एक ये रहा आपका अमाइन। अब कंपेयर करो प्रायोरिटी ऑर्डर में किसकी प्रायोरिटी ज्यादा है, ऑफ कोर्स कार्बोक्सिलिक की ज्यादा प्रायोरिटी है, तो बिल्कुल उसके बेसिस में नंबर करेंगे 1 2 3। और ये है अमीन, लेकिन अब इसको एज अ प्रीफिक्स में पढ़ना होगा क्या, अमीनो। तो नाम देखो क्या होगा, 2 अमीनो, 2 अमीनो, 3 कार्बन की चेन, प्रोपेन करके पढ़ेंगे। इसके लिए ओइक एसिड, तो ई ड्रॉप करके मैं डायरेक्ट लिख सकता हूं ओइक एसिड। ये आपका नाम पूरा हुआ है ना, सिंपल सा बढ़िया सा नाम लिखना सीखें फटाफट। लास्ट एग्जाम्पल, फोर्थ एग्जाम्पल, कुछ बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन में दे रखा है, लेकिन बहुत आसान है, ध्यान से देखिए। आइए देखते हैं, सॉल्व करते हैं इसको। तो सबसे पहले इसमें देखो फंक्शनल ग्रुप कहाँ कहाँ पे, ये रहा आपका अल्कोहल, डबल बॉन्ड, और यहाँ पे ये कीटोन, ये कौन सा है, कीटोन। तो अब आपको पता है कि कीटोन और अल्कोहल में ज्यादा प्रायोरिटी किसकी है, ऑफ कोर्स किसकी है, जल्दी से देखो, यस कीटोन की ज्यादा है। चेक कर लिया अपनी नोटबुक में, बिल्कुल कीटोन की प्रायोरिटी ज्यादा है। तो हमें नंबरिंग इसके अकॉर्डिंग करनी पड़ेगी और मेन चेन ऐसी डिसाइड करो कि ये आपका जरूर इंक्लूड हो। तो यहां से स्टार्ट करना होगा, 1 2 3 4 5 6, एंड तक जाएंगे, ठीक है, 6 नंबर तक हुआ। अब देखिए कहाँ कहाँ पे प्रीफिक्स है, तो भाई प्रीफिक्स एक तो ये देखो मिथाइल बोलते हैं इसको, ये टर्मिनल पोजीशन जो मिथाइल को रिप्रेजेंट कर रही है, 2 बार मिथाइल है और एक बार हाइड्रोक्सी है, ठीक है। तो इस हिसाब से नाम किसका लिखा जाएगा पहले, हाइड्रोक्सी का, अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग। सो 5 पे हाइड्रोक्सी लिखें, 5 हाइड्रोक्सी, उसके बाद आपका 4, 4 डाई मिथाइल, ठीक, 6 कार्बन की चेन है, हेक्स, पांचवें पे क्या है भाई, ईन है, और 2 पे क्या है, ओन। तो ये वाला नाम भी पूरा हुआ। ध्यान से एक बार चेक कर लें, कोई कमी ना रहे, ठीक है, कोई गड़बड़ ना हो, ध्यान से चेक कर लें और इस हिसाब से आपका पूरा हुआ, ठीक है। तो अच्छे से चेक कीजिएगा, सारे बढ़िया से पढ़िएगा।